नमस्कार साथियों, मैं सोवित सिंह maxup knowledge में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, उम्मीद है cuet की preparation बेहतरीन चल रही होगी और उसी क्रम को आज हम लोग आगे बढ़ाते हुए आज हम लोग एक और टॉपिक के साथ इस क्लास में वापस आए हैं। दोस्तों, उम्मीद है आप लोग पीछे की क्लास ज्वाइन कर चुके हैं। अगर पीछे की क्लास आप मिस कर दिए हैं तो डिस्क्रिप्शन में playlist की लिंक दी हुई है, वहां से जाकर आप पीछे की क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में आपको बता दूं कि आप telegram channel से भी जुड़ सकते हैं, उसकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो आपको बता दूं, इस समय हम लोग का चल रहा है कोरल रीफ्स के बारे में चल रहा है। ये क्या होते हैं और इनकी कैसे इनका विकास होता है, कैसे ये मर जाते हैं और ये कैसे और कोई दूसरी संरचना बना देते हैं, इन सब बात को हम लोग पीछे क्लास में देख चुके थे। यानी कि ठीक इसके पहली वाली जो क्लास थी उसमें हम लोग कोरल रीफ्स के बारे में पढ़े थे। उसी में इसका जब वर्गीकरण भी पढ़ा जाता है, जो कोरल रीफ्स होते हैं यानी प्रवाल भित्ति होते हैं, इनके वर्गीकरण जो किया गया है तो वो आज वर्गीकरण आज हम लोग इस क्लास में जानेंगे। तो आपको बता दूं कि पीछे थोड़ा सा आपको थोड़ा ताज़ा कर दूं कि जो कोरल रीफ्स के बारे में हम लोग पढ़े थे वो क्या था, वो कैसे उनका विकास होता है। इसके पहले कि इससे पहले की क्लास से कुछ डाउट्स हैं उनको पहले क्लियर कर दूं। पूछा गया था शायद ज्वार भाटा से था कि जो हमने बात की थी वीटी सीजीजी सीजीजी की अवस्था क्या होती है, सीजेजी। हमने जो ज्वार भाटा जब पढ़े थे, थोड़ा सा मैं बता दे रहा हूँ, किसी का क्वेश्चन था, फिर हम लोग शुरू करते हैं अभी अपना टॉपिक। सीजीजी का पूछा गया था कि सीजीजी क्या है, सीजी कब आएगा। तो आपको बता दूं सीजीजी एक अवस्था का नाम है। जैसे आप कह सकते हैं इस तरह समझिए कि पूर्णिमा और अमावस्या के दिन क्या होते हैं, बृहद ज्वार आता है। तो उस स्थिति में, जिस स्थिति में सूर्य और चंद्रमा रहते हैं, वो एक तरह से आप कह सकते हो सीजीजी है। अभी आप ये केवल इतना समझिए कि सीजीजी क्या एक अवस्था है, या आप कह सकते हैं पूर्णिमा और अमावस्या में जैसे देखने को मिलता है। तो ये I hope कि आपको सीजीजी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आप सब लोग शुरू करते हैं अपनी टॉपिक कोरल रीफ्स के बारे में। कोरल रीफ्स का आज हम लोग वर्गीकरण पढ़ने वाले हैं। इससे पहले कि आपको थोड़ा पीछे की क्लास थोड़ा ताजा कर दूं, जिससे कि आपको थोड़ा आसानी हो जाए समझने में। कोरल रीफ्स हम लोग जैसा पढ़े थे प्रवाल भित्ति, हम लोग पढ़े थे कि ये एक प्रकार का जीव होता है जो कि महासागरों में पाया जाता है। इसका अधिकतर शरीर का हिस्सा जो होता है कैल्शियम कार्बोनेट का बना होता है, और जब ये मर जाते हैं तो इनकी शरीर क्या होती है, डीके नहीं होती है, नष्ट नहीं होती है। उसी तरह ये बहुत लंबे समय तक पड़े रहते हैं, इनकी शरीर पड़ी रहती है, नष्ट नहीं होती है। और जब ये डेड होने के बाद भी उनकी शरीर जब पड़ जाती है तो एक जब मरा हुआ जो प्रवाल रहता है उसके ऊपर एक और प्रवाल जन्म लेता है, एक कोरल और जन्म लेता है। फिर इस तरह से वो भी जब मर जाता है तो उसकी भी शरीर वैसे पड़ी रहती है, फिर उसके ऊपर और कोरल जन्म लेते हैं। तो इस तरह से देखा जाता है पूरी एक विशाल संरचना बन जाती है, और वही विशाल संरचना एक, एक कठोर भी बन जाती है, कहीं कहीं द्वीप भी बन जाते हैं, तो उसे बोला जाता है कोरल रीफ्स यानी कि प्रवाल भित्ति। I hope कि आप लोगों की समझ में आ गया है। हम लोग इसमें पढ़े थे कि क्या क्या कंडीशन होती है, कब ये विकास करेगा, कब ये मर जाएगा, इसकी बात की गई थी। तो आप अगर चाहें तो पीछे की क्लास देख सकते हैं। तो आज हम लोग वर्गीकरण पढ़ने जा रहे हैं इसके कि कौन कौन से प्रकार होते हैं, कितने प्रकार के कोरल रीफ्स पाए जाते हैं। तो यहाँ पर आप कह सकते हैं छह प्रकार मैंने यहाँ लिखा है, जिसमें से पहला आपको बता दूँ पैच है। क्या नाम है? पैच है।
यानी कि आप कह सकते हैं प्रारंभिक कोरल, और दूसरा या प्रा, प्रारंभिक प्रवाल आप बोल सकते हैं, यहाँ कोरल मैंने लिखा है। सेकंड है स्टॉक यानी कि स्तंभ, थर्ड है पिनेकल यानी कि उच्च स्तंभ, ये क्या है उसके आप कह सकते हैं वर्गीकरण किया गया है प्रवालों के। फोर्थ है फ्रिंजिंग यानी कि तटीय प्रवाल, फिफ्थ है बैरियर यानी कि अवरोध प्रवाल, और सिक्स लास्ट है जो कि अटॉल है। और ये अटॉल भी आप हिंदी में भी इसे अटॉल कहेंगे, इसका कुछ और भी करते हैं, नाम याद नहीं आ रहा मुझे। अटॉल आप हिंदी में भी अटॉल देखेंगे या करके कुछ और भी लिखा रहता है। तो अटॉल भी क्या है, तीन प्रकार के यहाँ बताया गया है, तो एक एक करके सबका डिस्कस करेंगे। बहुत आसान है, कोई ज़्यादा आपको कठिनाई नहीं होगी, बड़ी आसानी से आपके दुख दूर दर्द जो है वो दूर हो जाएंगे। तो यहाँ क्या किया गया है, पैच की सबसे पहले बात की जाती है, यानी कि जो प्रवाल है हमारे सागरों में जो प्रवाल पाए जाते हैं वो कैसा पाया जाता है। तो अगर बोला गया कि पैच पाया जा रहा है तो इसका मतलब जो प्रवाल है वो हमारा तट के एकदम किनारे है, तट के पास है। या आप कह सकते ये भी बोलेंगे कि जो प्रवाल जो होता है उसकी जो प्रारंभिक स्थिति होती है, प्रवाल जैसे विकास हो रहा है, प्रवाल का विकास हो रहा है, यानी कि और प्रवाल जैसे विकसित हो रहा है, कोई भी है अगर जीव तो उसका विकास हो रहा है, उसी तरह प्रवाल भी क्या है, जीव है, उसका अगर विकास हो रहा है तो उसकी पहली अवस्था जो रहेगी या प्रारंभिक अवस्था जो रहेगी उसे बोलेंगे पैच, यानी कि प्रारंभिक कोरल, यानी कि प्रारंभिक आप कह सकते हैं प्रवाल। ये आप कहेंगे देखेंगे 10 से लगभग 10 से 20 मीटर की क्या होती हैं, ये गहराई में पाए जाते हैं जो ये कोरल होते हैं पैच, यानी कि इसकी आप कह सकते हैं कोरल की प्रारंभिक जो अवस्था होती है इस तरह के पाए जाते हैं। और साथ में आप कह सकते हैं कि ये मन्नार की खाड़ी, आप कई जगह देखेंगे कि पैच पाए जाते हैं। तो आप देखेंगे कि मन्नार की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी के पास देखेंगे वहाँ पे जो पाए जाएंगे कोरल उसे बोलेंगे पैच है, कि वहाँ पे कौन सा कोरल है, पैच बोलेंगे। तो आप इसको एक थोड़ा फिगर के माध्यम से समझते हैं कि सपोज that ये क्या है, हमारा महाद्वीप है, यहाँ से अब महासागर शुरू हो गया है, ये क्या हो गया, महासागर शुरू हो गया है, और इस तरह से ये हमारा महासागर है। यहाँ तक क्या है हमारा, ये जल भरा हुआ है, ये हमारा महासागर का जल भरा है। अब ये जल भरा है तो इसी में अंदर ही पाए जाएंगे पैच, जो कि सॉरी कोरल जो होंगे यानी कि प्रवाल जो होंगे अंदर पाए जाएंगे। तो जो पैच वाला होता है जिसे हम पैच बोलेंगे, ये प्रारंभिक कोरल होता है, ये तट के पास ही पाए जाएंगे। और कुछ ये इस, इस क्षेत्र में अगर इस तरह से देखने को मिलते हैं, कुछ किसी किसी स्थान पर देखने को मिलते हैं, तो वो बोलेंगे कि पैच है। ये लगभग आप कह सकते हैं 10 से 20 मीटर की, 10 से 20 मीटर की गहराई पर पाए जाते हैं और ये प्रारंभिक अवस्था है, आप कह सकते हैं मन्नार की खाड़ी में भी ये पाए जाते हैं। तो ये हो गई पेच। और आप एक बात आपको बता दूं कि यहाँ जो पेच पाया जाएगा और इसके और ये तट का जो एरिया है ये वाला, इसके बीच में जो यहाँ पे क्षेत्र है इसे बोलेंगे लैगूर बोलेंगे। क्या बोलेंगे, लैंगूर बोलेंगे। है जो इसके बीच में यानी कि कोरल जो है और इसके तट के बीच में जो सकरा क्षेत्र यानी कि जो ऐसा क्षेत्र जहाँ पे जल स्तर बहुत कम है, यहाँ पे क्या है जल स्तर कम रहेगा, जल स्तर ज्यादा यानी कि जल जो है ज्यादा गहरा नहीं है, छिछला सागर आप एक तरह से कह सकते हैं कि कोरल और जो तट है उसके बीच में, या तट पे अगर मान लीजिए मैं यहाँ खड़ा हूँ तो मेरे और कोरल के बीच में जो छिछला सागर क्षेत्र रहेगा वो, क्योंकि कोरल और मेरे बीच में क्या रहेगा, वहां छिछला सागर रहेगा, ज्यादा गहरा नहीं रहेगा, तो उसे क्या बोलेंगे, लैगून बोलेंगे। तो ये है लैगून। आप ध्यान दीजिएगा, अभी मैं इसका बार बार उपयोग करूंगा, हर में इसका यूज करूंगा कि लैगून यहाँ पे पाया जाएगा, ये लैगून यहाँ पाया जाएगा। तो ये ध्यान दीजिएगा, लैगून क्या होता है, एक क्षेत्र होता है जो कि वहां पे आप कह सकते हैं कोरल और हमारे बीच में पाया जाएगा।
और ये क्या होते हैं, ज़्यादा गहरे नहीं होते हैं, ये छिछला सागर होता है इस समय एक तरह समझिए। अब देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ छिछला सागर ही है, तो ये क्या हो गया हमारा पैच हो गया, प्रारंभिक कोरल हो गया। इस तरह से जो कोरल पाए जाएंगे उसे क्या बोलेंगे, पैच बोलेंगे। नेक्स्ट आता हमारा स्टॉक यानी कि स्तंभ। स्टॉक क्या है, ये क्या है, स्तंभ है, यानी कि आप नाम से समझ जा रहे हैं यहाँ पे जो कोरल रहेगा उसकी संरचना कैसी रहेगी, स्तंभ जैसी रहेगी। तो यहाँ पर जो भी जो पाए जाएंगे वो कैसा रहेंगे, स्तंभ जैसी संरचना रहेगी, तो उसे बोलेंगे कि वो क्या है हमारा, यहाँ पर ये हमारा पैच हो गया। अगर मान लीजिए क्या होता है, यहीं बगल में कुछ दूरी पे यहाँ पर हमारे स्टॉक अगर स्तंभ रूपी संरचना देखने को मिलती है कोरल्स की, इस तरह से स्तंभ रूपी संरचना देखने को मिलती है, तो इसे हम बोलेंगे, ये तो हमारा पहला पैच हो गया और ये दूसरा हमारा हो जाएगा स्टक यानी कि स्तंभ। ये क्या होते हैं, इनकी खास बात यह है, ध्यान दीजिएगा, इसमें कंफ्यूज मत हो जाएगा। इसमें मेन चीज ये ध्यान देने योग्य है कि यहाँ पर जो, जो ये रहेंगे कोरल्स रहेंगे, ये जल स्तर के ऊपर नहीं रहेंगे, यानी कि ये पूरी तरह से क्या रहेंगे, जो ऊपर का जल स्तर रहेगा उसके नीचे ही रहेंगे, अंदर ढके रहेंगे, जल से ढके रहेंगे, ये जल के ऊपर नहीं आएंगे। तो जो जल के ऊपर न आए और स्तंभ जैसे रहें तो वो क्या रहेंगे हमारे स्टक यानी कि स्तंभ, स्तंभ प्रवाल आप बोलेंगे, ठीक है। ये हो गया स्तंभ प्रवाल, ये दूसरा हो गया। तीसरा हमारा आ गया, तीसरा है पिनेकल। पिनेकल यानी कि आप ये भी समझिए स्टॉक ही है, जैसे स्टॉक है उसी तरह आपका पिनेकल है, बस अंतर क्या रहेगा, जैसे इसे स्तंभ है और ये उच्च स्तंभ है पिनेकल, तो उच्च स्तंभ यानी कि यहीं पर एक, अगर यही प्रवाल यहाँ पे और विकास कर जाए, यहाँ पर क्या हो, कोई प्रवाल और विकास कर जाए जो कि जल स्तर से ऊपर उठ जाए, यहाँ पे ये प्रवाल जो रहेगा ये जल स्तर से ऊपर आ जाए, यानी कि जल के ऊपर दिखने लगे, तो उसे बोलेंगे उच्च स्तंभ, यानी कि पिनेकल है। ये कौन सा कोरल है, ये उच्च स्तंभ पिनेकल, उस स्तंभ कोरल है, या पिनिकल आप बोलेंगे कि यानी कि जल स्तर से अगर यही स्तंभ रूपी जो कोरल हैं ऊपर दिखने लगे तो वो क्या कहेंगे, उसे पिनिकल बोलेंगे। और यहाँ पे दूसरा क्या था, स्टॉक था जो कि जल स्तर से नीचे था, तो वो स्टॉक था। अच्छा, इसमें एक चीज और ध्यान दीजिएगा, इसमें मृत प्रवाल भी पाए जाएंगे, यानी कि जो जल स्तर अगर नीचे चला जाएगा तो जो ऊपर का क्षेत्र रहेगा वहां से जल हट गया तो वहां पे क्या पाए जाएंगे, मृत सवाल भी पाए जाएंगे। इसमें क्या होंगे, कुछ मृत सवाल भी पाए जाने की संभावना होती है। लगभग आप कह सकते हैं इसमें मृत सवाल पाए जाते हैं कि इसमें पिनेकल में। तो ये तीन हो गया। पहला एक बार फिर से बता दूं, यहां पर जो तट वाली क्षेत्र में है उसे पैच बोलेंगे, जो कि प्रारंभिक कोरल होते हैं। सेकंड हमारा है स्टॉक है, यानी कि स्तंभ रूपी है, यानी कि जो जल के स्तर के नीचे रहेंगे, हमें जल के ऊपर से या यह जल है यहाँ तक और इसके नीचे ही स्तंभ रूपी संरचना है, तो वो क्या है हमारा स्टॉक है। और वही स्टॉक अगर आप कह सकते हैं ये और विकास करके जल के ऊपर तक दिखने लगे तो वो क्या रहेगा हमारा पिनेकल है, यानी कि उच्च स्तंभ कोरल रहेगा। इसमें मृत सवाल, सॉरी मृत प्रवाल भी पाए जाते हैं। फोर्थ है फ्रिंजिंग। फ्रिंजिंग यानी कि तटीय प्रवाल। तटीय प्रवाल का मतलब आप इस तरह से समझिए कि ये भी क्या है आपका, ये पैच वाला है, पैच ही क्या है, फ्रिंजिंग है। अब अंतर क्या है इसमें, बस ये भी क्या होता है, पैच जैसा पाया जाता है, जैसा हम लोग अभी पढ़े थे पैच क्या होता है, एकदम किनारे पे तट वाले क्षेत्रों में पाया जाएगा, उसी तरह हमारा फ्रिंजिंग भी पाया जाएगा। अगर हम कहीं पर महासागरों में जाकर खड़े हो जाएं, महासागरों के, महासागरों सॉरी नहीं, वहां नहीं, महासागरों के किनारों पे, तटों पे खड़े हो जाएं तो हम देखेंगे अगर वहां पे कि क्या हो रहा है, पैच पाया गया, तो कहीं किसी स्थान पे पाया जा रहा है वहां पे कोरल, तो हम बोलेंगे वो पैच है। अगर वही कोरल की पूरी एक तट के लेकर पूरा वहां तक क्या हो, एक श्रृंखला बन जाए, श्रृंखला की तरह दिखे कि पूरी दीवार की तरह मैं देख रहा हूं कि बहुत दूर तक ऐसे श्रृंखला चली जा रही है, यही पैच एक श्रृंखला के रूप में हो जाए, यानी कि कुछ स्थानों पे पाया जा रहा है तो वो पैच है। अगर वही पूरी श्रृंखला के रूप में तट पे पाया जाए, तट पे दिखेगा तो वो हमारा क्या रहेगा, फ्रिंजिंग रहेगा, जिसे हम बोलेंगे तटीय प्रवाल। तो तटीय प्रवाल क्या रहेगा, एक आपका कह सकते हैं श्रृंखला के रूप में रहेगा, जहां का हमारा पैच था किसी स्थान पर पाया जाता, लेकिन फ्रिंजिंग क्या रहेगा, वही पैच अगर खूब दूरी में ऐसे तट के किनारे पाया जाए तो वो क्या रहेगा, हमारा फ्रिंजिंग रहेगा। तो I hope कि आप लोगों को फ्रिंजिंग समझ में आ गया है। इसका उदाहरण आप कहेंगे रामेश्वर के पास है, और आप कह सकते हैं एक उदाहरण रहेगा फ्लोरिडा, फ्लोरिडा के पास वहां पे क्या हो गए, फ्रिंजिंग पाया जाता है, यानी कि तटवर्ती क्षेत्रों में क्या होते हैं, ये पाए जाते हैं। तो फ्रिंजिंग क्या है, तटीय है, वही पैच की तरह तटीय प्रवाल हैं जो कि पैच की तरह पाए जाएंगे, एक श्रृंखला के रूप में पाए जाते हैं। नेक्स्ट हमारा आता है बैरियर यानी कि अवरोध प्रवाल। नाम से सुनिए क्या है अवरोध प्रवाल, बैरियर यानी कि आप बैरियर समझते हैं कि रोड रोड पे भी लगाए देखने को मिलता है बैरियर है। तो बैरियर क्या है, एक तरह से रुकावट पैदा करने का काम करेगा। अब रुकावट कैसे पैदा करेगा, या ये तो बहुत छोटा होगा तो तब नहीं होगा, या इन सब जैसे होगा तो नहीं होगा, लेकिन यानी कि अगर रुकावट उत्पन्न कर रहा है यानी कि ये बहुत विशाल होगा, बहुत बड़ा होगा, बहुत ऊंचा होगा। तो ये सबसे विशाल विशाल संरचना होती है किसकी, ये हमारे अवरोधक यानी कि बैरियर की सबसे विशाल संरचना होती है, जो कि कोरल कैप कर सकते हैं। तो ये जो बैरियर होता है बहुत विशाल संरचना होती है, आप कह सकते हैं तट से 100 मीटर की दूरी पर पाए जाएंगे, तट से 100 मीटर की दूरी पर पाए जाते हैं और ये बहुत विशाल होते हैं। इतने विशाल होते हैं कि इसके पास से कोई जहाज गुजर नहीं सकती है। आप इस तरह से समझिए, इनका देख लीजिए कितना विशाल होते हैं ये, कुछ इस तरह से ये होते हैं, कुछ इस तरह से होते हैं। और यहाँ पर देखिए ऊपर से क्या होता है, यहाँ पे कोई जहाज जो होती हैं वो तट तक नहीं पहुंच पाती, उसमें रुकावट उत्पन्न करता है ये, जिससे क्योंकि ये बहुत विशाल होता है और लगभग 100 मीटर की दूरी पर ये पाया जाता है, जिसे हम बोलते हैं बैरियर। बैरियर यानी कि रुकावट उत्पन्न कर रहा है, अवरोध उत्पन्न कर रहा है, इसलिए इसे अवरोध प्रवाल या बैरियर बोलते हैं। तो ये जो कोरल होता है बहुत विशाल होता है। आप कह सकते हैं कि यह पृथ्वी पर सबसे बड़ी जैविक आवास संरचना होती है, सबसे बड़ी जैविक आवास संरचना होती है जो कि पृथ्वी पर पाई जाती है। इतना अब तक मनुष्य भी नहीं बनाया है ऐसी संरचना आवास की कि जितना कि ये बन जाता है, कि इतनी विशाल बन जाता है कि यहाँ पर क्या होता है कोई भी जहाज आ जा नहीं सकती और रुकावट उत्पन्न करती है, जिस वजह से इसे बैरियर बोला जाता है। साथ में यहाँ पर एक चीज़ और है कि जो मैंने लैगूर की बात की है तो इसमें लैगूर कहाँ रहेगा, यानी कि इसके और इसके बीच में जो क्षेत्र रहेगा तो यहाँ पर क्या होता है अवसाद जमा होते रहते हैं, अवसाद जमा होते रहते हैं। तो ये वाला क्षेत्र क्या होता है, ये थोड़ा अवसाद जमा होकर यहाँ पर ये ऊंचा हो जाता है, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा गहराई नहीं रहता है, तो ये फिर से वही क्या होता है, यहाँ पे छिछला सागर बन जाता है। यहाँ पे अवसाद जमा हुआ तो ये छिछला सागर बन गया। तो इस क्षेत्र में क्या होते हैं, यहाँ पर ज़्यादातर मृत प्रवाल पाए जाते हैं। इस क्षेत्र में क्या, इसके जो लैगुर क्षेत्र रहेगा यानी कि बैरियर का जो लैगुर क्षेत्र रहेगा, इसमें जो प्रवाल पाए जाएंगे वो भी क्या होंगे, ज़्यादातर मृत ही पाए जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे अवसाद जमा हो रहा है और यहाँ पे ये स्तर इसका ऊंचा उठता जा रहा है। तो ये चीज़ ध्यान दीजिएगा जो बैरियर होता है। साथ में आप लोग एक नाम सुने होंगे great barrier reef. Great barrier reef इसका उदाहरण है। ग्रेट बैरियर रीफ जो कि बहुत ही विशाल है। क्या है? ग्रेट बैरियर रीफ, ग्रेट आगे आपका बैरियर, तो ग्रेट बैरियर रीफ जो कि बहुत विशाल है, इसकी अगर लंबाई चौड़ाई की बात करें तो आप कह सकते हैं लगभग 1900 मीटर इसकी लंबाई है और चौड़ाई की ये लंबाई है और चौड़ाई की बात करें 125 इसकी क्या है, वाइड है, ये चौड़ा है, ठीक है। तो 1900 एक बार मैं क्लियर कंफर्म कर लेता हूँ, 1900 किलोमीटर क्या है, ये लंबा है, सॉरी 1900 किलोमीटर और साथ में 125 किलोमीटर, 125 किलोमीटर क्या है, ये चौड़ा है। तो कौन? ग्रेट बैरियर रीफ। आप ये ध्यान दीजिएगा, ये बहुत विशाल होते हैं और ये हमारे उसमें क्या करते हैं, रुकावट लाते हैं। एक बार फिर से मैं इसे दोहरा दे रहा हूँ। यहाँ पर सबसे किनारे तट पे क्या पाया जाएगा, पैच पाया जाएगा जो कि कोरल की प्रारंभिक अवस्था होती है विकास की। दूसरा क्या है, स्टॉक है। स्टॉक यानी कि स्तंभ रूपी संरचना होती है, लेकिन ये जल स्तर के नीचे ही रहता है, ये जो जल ऊपर का रहता है उसके नीचे ही अंदर ही रहता है। पिनेकल है जो कि जल, जल के ऊपर तक दिखने लगता है, ये भी स्तंभ रूपी होता है। फोर्थ है फ्रिंजिंग है, यानी कि पैच ही जब कई श्रृंखला के रूप में तट के तट के क्षेत्रों में पाए जाने लगे तो उसे बोलेंगे फ्रिंजिंग है। बैरियर जो कि हमने बताया अभी कि एक रुकावट उत्पन्न कर देता है और ये बहुत विशाल होता है, इसे बैरियर बोलते हैं। ये पांचवा हो गया। एटॉल जो होता है ये दोस्तों क्या होता है, आप कह सकते हैं एक वलयाकार होता है, या आप कह सकते हैं एक घोड़े की नाल आप देखे होंगे उसकी जैसी इसकी संरचना बनती है। तो जब अब सागरों में, महासागरों में कुछ इस तरह से संरचना पाई जाए, इस तरह से जो प्रवाल होते हैं इस रूप में विकसित हों, इस रूप में ध्यान दीजिएगा इसका कैसे बना रहा हूँ, वलयाकार हो, क्या हो, इस तरह से संरचना पाई जाती हो, या आप कह सकते हैं घोड़े की नाल जैसे ही आप देखते हैं घोड़े की नाल कैसी होती है, कुछ इस तरह से अगर पाई जाती है संरचना प्रवालों की, इस तरह इस रूप में अगर विकास करते हैं तो उसे क्या बोलेंगे, एटॉल बोलेंगे। एटॉल में इसमें क्या होता है, जो ये ये क्या होता है, ये जो ऊपर, ऊपर वाला क्षेत्र मैंने दिखाया है, ये क्या है, उभरा हुआ क्षेत्र है, ज़्यादा उभर उभरा हो गया है, बीच में क्या है, इसमें पानी भरा है, जल है। तो इसमें जो होता है ये वाले, इसमें क्या होता है, यहाँ पर अवसादों का जमा होता जाता है, इसके ऊपर अवसादों का जमा हो जाता है और यहाँ पर आप कह सकते हैं मृदा का निर्माण हो जाता है, इसके ऊपर मृदा का निर्माण हो जाता है इस तरह से। और जब मृदा का निर्माण हो जाता है तो इस पर कई प्रकार के वृक्ष पेड़ पौधे भी उग जाते हैं, इस पर क्या होते हैं, पेड़ पौधे भी इस पर उग जाते हैं। साथ में आप कह सकते हैं जैसे ताड़ का वृक्ष हो गया तो इस पर उग जाते हैं, इस पर आपको वृक्ष देखने को मिल सकते हैं।
साथ में इसके बीच का जो क्षेत्र रहेगा इसे लैगूर बोलेंगे। जैसे हम लोग पीछे देख रहे थे कि जो प्रवाल और जो तट पे मैं खड़ा था तो उसके बीच में जो छिछला सागर था वहाँ पे क्या हो रहा है उसे लैगूर बोल रहे थे। तो यहाँ बीच में भी एक छिछला सागर पाया जाएगा जिसमें जल भरा रहेगा। साथ में यहाँ पे जो इस क्षेत्र, ये जो रास्ता रहेगा इसे क्या बोलेंगे, स्टीम बोलेंगे, स्टीम चैनल बोलेंगे। इसे क्या बोलेंगे, नाम ध्यान दीजिएगा, लिख नहीं रहा हूँ, स्टीम चैनल बोलेंगे। इस पे वृक्ष पाए जाते हैं। तो ये क्या है हमारा, इसी तरह इस पे भी आप देखेंगे जल के द्वारा क्या होता है, इस पे अवसाद जमा हो जाता है, अवसाद जमा हो जाएगा तो इस पे क्या होंगे, वृक्ष का विकास हो जाएगा। अब यहाँ पर हम ये हो गया हमारा एटॉल है, कुछ इस तरह से अगर विकास होगा प्रवालों का तो उसे हम बोलेंगे एटॉल। ये ध्यान दीजिएगा, ये जो बीच का रास्ता रहेगा इसे क्या बोलेंगे, ये जो बीच का क्षेत्र रहेगा इसे क्या बोलेंगे, स्टीम चैनल बोलेंगे। ये स्टीम चैनल के माध्यम से आप कह सकते हैं एक दूसरे से जुड़े रहते हैं। साथ में अब इसके प्रकार के बाद देखते हैं ट्रू एटॉल, आइलैंड एटॉल और एटॉल आइलैंड। ट्रू एटॉल का मतलब है कि जब इस क्षेत्र में या क्या हो कि ऐसे प्रवाल का विकास हो, इनके बीच में छिछला सागर ही केवल रहे, यहाँ पे क्या रहे, छिछला सागर रहे यानी कि जल भरा रहे, तो उसे क्या बोलेंगे, ट्रू एटॉल बोलेंगे, ट्रू एटॉल बोलेंगे। ये क्या है, पहला वाला हो गया ट्रू एटॉल, यानी कि इस तरह से विकास हो लेकिन बीच में क्या हो, छिछला सागर हो। साथ में सेकंड अगर बात करें आइलैंड एटॉल, यानी कि इसी में अगर क्या हो जाए, बीच में क्या हो जाए, वो आपका कुछ अवसाद जमा हो और अवसाद जमा हो के यहाँ पे क्या हो, कुछ ऐसा विकास, वहाँ पे कोरल्स का निर्माण हो, जमा हो और उसके बाद क्या हो, वहाँ पर कुछ द्वीप का निर्माण हो जाए। आप कह सकते हैं द्वीप का जब निर्माण हो जाए कुछ छोटे भाग में और इसके इधर किनारे किनारे यहाँ जल रहेगा, जो जल वाला क्षेत्र रहेगा ये छिछला रहेगा, इसलिए इसे क्या बोलेंगे, लैगूर बोलेंगे। तो यहाँ पे क्या होगा, द्वीप का निर्माण हो गया। तो जब इस तरह से प्रवालों का निर्माण होगा तो उसे क्या बोलेंगे, आइलैंड एटॉल। यहाँ पे द्वीप का निर्माण हो गया तो इसलिए वजह से क्या बोलेंगे इसे, आइलैंड एटॉल, इनके बीच में। और यहाँ पे क्या रहेगा हमारा, ये लैंगूर क्षेत्र रहेगा। साथ में तीसरा अगर बता दें ये क्या होगा, अगर बन गया ये तो क्या हो जाएगा हमारा, दूसरा वाला हो गया जिसे बोलेंगे आइलैंड एटॉल। थर्ड है एटॉल आइलैंड। अगर यही जो है ये वाला क्षेत्र, एक बार फिर से मैं यहाँ बना रहा हूँ ये वाला फिगर, ये वाला ऐसे है, इस तरह से अगर है, यहाँ पे वृक्ष आप समझ गए हैं, उस बात नहीं बना रहा हूँ मैं। बीच में क्या होता है, अभी तक पहले वाले में क्या पढ़े थे ट्रू एटॉल में, बीच में एकदम खाली था, बस सागर था, पानी भरा था, जिसे हम बोलते थे लैगूर क्षेत्र केवल था, छिछला सागर था। लेकिन दूसरे में हम लोग क्या देखें, बीच में थोड़ा सा क्या हुआ, द्वीप बन गए, द्वीप का निर्माण हुआ वहां पे। और तीसरे में क्या होगा, ये पूरी तरह से यहाँ पे क्या होगा, एक द्वीप का पूरा तरह से निर्माण हो जाएगा, यहाँ पे ये पूरे द्वीप का निर्माण हो जाएगा जिसे बोलेंगे एटॉल आइलैंड। तो ये क्या हो जाएगा, इसे बोलेंगे, तीसरा हो जाएगा ये एटॉल आइलैंड हो जाएगा कि पूरी तरह से वहां पे क्या हो, द्वीप का निर्माण हो जाए। तो इस तरह से हम देखते हैं कई ऐसे द्वीप हैं, कई ऐसे द्वीप समूह जिसे हम बोलते हैं कि वो कोरल आइलैंड्स हैं। वहाँ क्या है, कोरल आइलैंड्स है। वो क्या है, जैसे लक्षद्वीप हो गया, ये क्या हो गया, सॉरी मालदीव, जैसे मालदीव भी है देखिए आपका, तो वो क्या है, कोरल आइलैंड भी उसे बोला जाता है कहीं कहीं। तो ये क्या होते हैं, जो इस तरह से निर्माण होते हैं, तो ये क्या होते हैं, हमारे कोरल, कोरल आइलैंड्स होते हैं। तो आई होप कि आपको एटॉल समझ में आ गया। ट्रू एटॉल में बीच में कुछ नहीं रहेगा, छिछला सागर रहेगा।
आइलैंड एटॉल में क्या होता है, हल्का सा यहाँ पे बीच में उभार हो जाएगा, वहाँ पे क्या होते हैं द्वीप बन जाता है। और तीसरे में क्या होता है, एटॉल आइलैंड हो जाते हैं, यानी पूरी तरह से यहाँ पे पूरे एक द्वीप का निर्माण हो जाता है। आप यहाँ पर, यहाँ पर जीव भी पाए जाते हैं, यानी कि इंसान भी पाए जाते हैं, इंसानों की बस्तियां भी पाई जाएंगी इस क्षेत्र में। तो जैसा कि आप लोग कई देख, कई जगह देखेंगे वहाँ पे क्या होता है, इंसानों की बस्तियां भी पाई जाएंगी, एटॉल पे मानव की बस्तियां भी पाई जाएंगी। तो ये बात ध्यान दीजिएगा कि एटॉल पे मानव की बस्तियां भी पाई जाएंगी। इसका आप सबसे बढ़िया उदाहरण आप इसका समझ सकते हैं कि लक्षद्वीप आपका है। तो आई होप कि आपको कोरल रीफ्स के बारे में अच्छे से समझ में आ गया है कि कोरल रीफ्स पिछले क्लास में देखे थे हम लोग क्या होता है, इस पर क्या क्या संभावना है, किस तरह से विकास होता है, किस तरह से इसकी मृत्यु होती है, और आज हम लोग इसके वर्गीकरण को देखें। तो आई होप कि आप लोगों को ये जानकारी अच्छी लगी है। तो दोस्तों अगर ये जानकारी अच्छी लगी है, अगर क्लासेस पसंद आ रही हैं तो एक बार क्लासेस को जरूर लाइक कर दीजिएगा। और अगर आप लोग पीछे की क्लास मिस कर दी हैं तो पीछे की क्लास आप लोग डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक दी हुई है, आप लोग वहां से जाकर उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि अब हम लोग क्या करने जा रहे हैं, अब देखा जाएगा अब आप लोगों की थ्योरी की क्लास जैसे इस लेक्चर की जो क्लास रहेगी कम रह आएंगी। अब आप लोगों की जो एमसीक्यूज रहेंगे उसकी कोशिश की जाएगी कि अब ट्राई किया जाएगा कि आप लोगों को एमसीक्यूज सॉल्व कराया जाए, कि यहाँ पर डेली आपको क्या रहेगा, जो क्लासेस आपकी लेक्चर रहती थी अब उसमें आपको एमसीक्यू सॉल्व कराया जाएगा, जो कि आप कह सकते हैं कहीं से भी लिया जाएगा, जैसे ह्यूमन Geography हो गई, फिजिकल Geography हो गई, ओशनोग्राफी जैसे, और क्लाइमेटोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी, या आप जो, जो भी आपका सिलेबस है उस हिसाब से आपका क्या किया जाएगा, एमसीक्यू सॉल्व कराया जाएगा। और यहाँ पर जैसे आप कह सकते हैं दस एम सी क्यूज़, बीस एम सी क्यूज़, उससे ज़्यादा भी हो सकते हैं। तो एक तरह से आपका और preparation होता रहेगा। आई होप कि आप लोगों को अब अगर अब और लेक्चर चला जाएगा तो सिलेबस तो वैसे भी नहीं कंप्लीट हो पाएगा, इसलिए अब कोशिश किया जाएगा आप लोगों को इसे एमसीक्यू सॉल्व करा जाए। साथ में आपको बता दूं कि बीच बीच में आपकी लेक्चर की भी क्लास रहेंगी, साथ में जैसे कि अ, कुछ टॉपिक्स हो गई, जैसे इंडियन रिवर हो गई, तो रिवर के कुछ अलग से एक क्लास में ही उसको डिस्कस किया जाएगा, एक ही क्लास में बा-, बात कर रहा हूँ मैं। ये वो, या कभी सॉइल हो गई तो सॉइल के बारे में बीच में ये सब की भी क्लासेस रहेंगी, तो ऐसा मत कुछ सोचिएगा कि ये सब की क्लास नहीं चलेगी, सॉइल रहेंगी, जैसे रिवर हो गई, इन सब की बात की जाएगी, या आप सोलर सिस्टम कर सकते हैं, अब बीच बीच में से आती रहेंगी। वैसे अब क्या कोशिश किया जाएगा कि एमसीक्यू सॉल्व करा जाए। तो दोस्तों आई होप कि आप लोगों का क्लासेस पसंद आ रही हैं। फिर हम आएंगे नेक्स्ट क्लास में और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय, थैंक यू।